एक नई सीरीज़ में कर रहा हूँ। ये सीरीज़ जो है पर्सनालिटीज़ से जुड़ी हुई है और इसमें पहला वीडियो मैंने अपलोड किया था जिसमें से टेन पर्सनालिटीज़ को मैंने लिया था। और ध्यान रखिएगा जो प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज़ हैं जैसे कि महात्मा गांधी हो गए, नेहरू हो गए, सरदार पटेल हो गए, अंबेडकर हो गए, सुभाष चंद्र बोस हो गए, इन पर हम अलग से डिटेल वीडियोस लेकर के आएंगे अलग अलग पर्सनालिटीज़ पे, क्योंकि ये वो पर्सनालिटीज़ हैं जिनका बहुत बड़ा मेजर कंट्रीब्यूशन है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। लेकिन कई छोटी पर्सनालिटीज़ हैं कंपेयरिंग टू these personalities, और अगर हम इनकी बात करें तो इन पर भी कई बार प्रश्न आ जाते हैं, विशेष करके जब मैचिंग की बात होती है तो मैचिंग से जुड़े हुए प्रश्न बन जाते हैं, UPSC में भी बन जाते हैं, UPPCS में तो आपको इस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे और ro और ARO में भी आपको ये प्रश्न दिखेंगे। तो हमारा प्रयास है कि ये जो छोटे-छोटे फैक्ट हैं जो कि प्रोमिनेंट हैं, इम्पॉर्टेंट हैं आपकी प्रिपरेशन की दिशा में, अगर आप इसको देखेंगे तो निश्चित रूप से इसका आपको बहुत ही बेनिफिट एग्जाम में मिलेगा और आप अच्छा स्कोर जीएस में एटलीस्ट फाइव टू टेन क्वेश्चंस आप कर पाएंगे। इस तरीके की एक सीरीज मैं जो हूँ लेकर के आऊँगा, टर्मिनोलॉजी की जो है ज्योग्राफी के ऊपर भी लेकर के शीघ्र ही आने जा रहा हूँ। आ, उसमें छोटे-छोटे एक्सपर्ट्स को हम कवर करेंगे, आ, जो मेजर पोर्शन है सिलेबस का उसके अलावा। तो आप हमारे साथ बने रहें। अगर चैनल अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स सर्किल में इसे ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमारा प्रयास कोलैबोरेटिव स्टडी का है ताकि हम सब एक साथ, मैं वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचने का प्रयास करता हूं। आप कमेंट के माध्यम से अपने सुझाव दे सकते हैं और इस तरीके से एक कोलैबोरेटिव स्टडी के माध्यम से हम अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ा सकते हैं। और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैं आप लोगों के सामने अनाउंसमेंट करना चाहता हूं, और ये अनाउंसमेंट ये है कि हम टेन लगभग एमसीक्यू बेस्ड हिंदी का जो है ro ARO के लिए एक free of cost without any fees जो है वो आप लोगों के लिए लेकर के आ रहे हैं। Mock test, online mock test, उसके लिए ऐप हमारा जो है जा रहा है और शीघ्र ही जो है हम आपको वो एक ऐप या वेबसाइट लिंक प्रोवाइड कर देंगे। वहां पर आप अपने को इनरोल कर सकते हैं और इनरोल करके आप टेस्ट को फ्री में दे सकते हैं। उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है, उसमें सारे लेटेस्ट फीचर रहेंगे, निगेटिव मार्किंग का उसमें ऑप्शन रहेगा, लीडर बोर्ड का ऑप्शन रहेगा कि जो लोग अपियर हो रहे हों उसमें आपकी क्या रैंक बनती है, साथ ही साथ प्रश्न जो उसके हैं उसके एक्सप्लेनेशन आपके पास रिलीवेंट रहेंगे और साथ ही साथ आप अपने कमेंट के माध्यम से फर्दर अगर कुछ इंक्वायरी करना चाहते हैं तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। Now let's start the video. आज की जो पहली पर्सनालिटीज़ है, अगर उसकी हम बात करें तो ये पर्सनालिटी जो है वो विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित, विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित, ये 1827 से 1874 इनका टाइम पीरियड है। सतारा महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था। महिला मुक्ति आंदोलन के क्षेत्र में काम किया है। तो देखिए, अगर हम विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित की बात करें तो इनका जो महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन है वो महिला मुक्ति आंदोलन में है। और इस पॉइंट को आप ऐसे में भी जो महिला सशक्तिकरण से जुड़ा हुआ R O A R O U P P C S में आते रहे हैं, वहां पर आप इनको मेंशन कर सकते हैं एक बैकग्राउंड के तौर पर कि भारत में इतिहास क्या रहा है। तो आप विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित महिला मुक्ति आंदोलन के क्षेत्र में उन्होंने काम किया है। 1865 में इन्होंने एक मंडल की स्थापना की थी, विधवा विवाह उत्तेजक मंडल की स्थापना की थी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये प्रश्न बना भी है, पूछा भी गया है। 1865 में विधवा विवाह उत्तेजक मंडल की स्थापना किसने की थी? विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित ने की थी। और इन्होंने न केवल विधवा विवाह को प्रोत्साहन दिया, बल्कि लिए उन्होंने व्यवहार में भी एक उदाहरण प्रस्तुत किया और एक विधवा से ही इन्होंने जो है विवाह किया था। किसने? विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित ने। नेक्स्ट, अगर हम वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय की बात करें तो ये क्रांतिकारी आंदोलनकारी थे वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय। सावरकर ने, वीर सावरकर ने इनको क्रांतिपथ की शिक्षा दी थी। तो वीर क्रांति सावरकर ने इन्हें क्रांतिपथ की शिक्षा दी थी। किसको? वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय को। वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय को क्रांतिपथ की शिक्षा सावरकर ने दी थी और ये वंदे मातरम युग नाम एक संस्था में शामिल हो गए थे। 1922 में वो मास्को गए, लेनिन और ट्रॉट्स्की से इनका संपर्क हुआ। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट इनके बारे में यह है कि सरोजिनी नायडू इनकी बहन थी। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा कि वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय की बहन कौन थी? सरोजनी नायडू थी। और सरोजनी नायडू जो है आप इनके बारे में जानते हैं। न come to next slide. Vinayak Narhari Bhave, ये भावे जो है विनायक नरहरि भावे, जिनको कि हम लोकप्रिय नाम के रूप में विनोबा भावे कहते हैं, 1895 से 1982। देखिए, पक्के राष्ट्रवादी थे, गांधीवादी थे और कांग्रेस के नेता थे। नागपुर के झंडा सत्याग्रह, केरल में मंदिर प्रवेश आंदोलन, नमक सत्याग्रह, इसी तरीके से दांडी मार्च, ये बांडी नहीं दांडी मार्च होगा, दांडी मार्च और भारत छोड़ो आंदोलन, सभी में ये सक्रिय रहे। तो विनोबा भावे का एक बहुत ही मुखर व्यक्तित्व रहा है और प्रथम व्यक्ति के सत्याग्रही थे। एक्चुअल में जब महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह का आंदोलन किया तो विनोबा भावे जो थे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे और दूसरे नेहरू थे। एक्चुअल में इसको आप ध्यान रखिएगा, ये कभी-कभी मिस्टेक कर देता है। भू आंदो भूदान आंदोलन इनकी महत्वपूर्ण उपलब्धि और कंट्रीब्यूशन रहा है। सूर्योदय आंदोलन से भी इनका नेतृत्व किया है। इनके द्वारा चलाया गया भूदान आंदोलन सर्वाधिक सफल रहा। और ये किस जगह से शुरू किया गया था भू आंदोलन, ये आप कमेंट के माध्यम से हमको बताएं, हम सही आंसर को निश्चित रूप से लाइक करेंगे। और पूना के निकट वर्धा आश्रम की इन्होंने स्थापना की थी और 1985 में मरणोपरांत भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया। तो अभी कल हमने आपको बताया था कि 1963 में एक भारत रत्न का पुरस्कार दिया गया था, तो वो किसको दिया गया था? जाकिर हुसैन को दिया गया था। उसी तरीके से 1985 में जो है किसको दिया गया भारत रत्न? विनोबा भावे को दिया गया। तो ये एक पॉइंट है, आप इसको माइंड में इस तरीके से रख सकते हैं, सेट कर सकते हैं। विनायक दामोदर सावरकर, इनका जो टाइम पीरियड है वो अठारह सौ तिरासी से उन्नीस सौ छियासठ का है। महाराष्ट्र के क्रांतिकारी उग्रवादी नेता थे, क्रांतिकारी साथ ही साथ राष्ट्रवादी भी थे। ये ध्यान रखना है कि ये राष्ट्रवादी भी थे। क्रांतिकारी संगठन मित्र मेला जो कि अठारह सौ निन्यानवे में बना, अभिनव भारत 1904 में सोसाइटी के संस्थापक थे। तो अभिनव भारत सोसाइटी का संस्थापक कौन था? विनायक दामोदर सावरकर, वी डी सावरकर थे। इसी तरह से मित्र मेला की स्थापना अठारह सौ निन्यानवे में किसने की थी? वी डी सावरकर ने की थी। और नासिक षड्यंत्र कांड पर मुकदमा इन पर चला था, जिसमें उन्हें आजीवन कारावास मिला था और उन्नीस सौ सैंतीस में ये रिहा कर दिए गए थे। हिंदू महासभा के नेता और अध्यक्ष रहे, वीर सावरकर के नाम से प्रसिद्ध हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर प्रथम स्वतंत्रता संग्राम नाम की एक पुस्तक भी इन्होंने लिखी थी। ये वी डी सावरकर से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आपको निश्चित रूप से ध्यान में रखना चाहिए। स्वामी विवेकानंद, देखिए बहुत ही प्रोमिनेंट इंडियन जो राष्ट्रवाद है उसके आप इन्हें संस्थापक दार्शनिक कह सकते हैं कि भारत का जो राष्ट्रवादी दृष्टिकोण है वो उसमें स्वामी विवेकानंद का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और ये ये पर्सनालिटीज पर हम एक अलग से भी वीडियो लेकर के आएंगे, लेकिन अभी हम इसमें देख लेते हैं कि अठारह सौ तिरसठ से उन्नीस सौ दो ये इनका टाइम पीरियड है। काल अल्पायु में ही एक तरीके से इनकी मृत्यु हो गई थी। महान विद्वान है, समाज सुधारक थे। और अठारह सौ तिरसठ में कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था। कलकत्ता जो कि वर्तमान में कोलकाता कहलाता है, तत्कालीन कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था। वास्तविक नाम इनका क्या था? नरेंद्र नाथ दत्त था। तो नरेंद्र नाथ दत्त वास्तविक नाम किसका था? स्वामी विवेकानंद का था। ये आपको ध्यान में रखना है, नरेंद्र नाथ दत्त स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम था। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो धर्म सभा में इन्होंने प्रसिद्ध भाषण दिया था। भारतीय धर्म और दर्शन का जब इन्होंने भाषण किया तो जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो अभिप्रेत हो गया कि भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है वो निश्चित रूप से बहुत ही महान है। फिर भारत में राष्ट्रवादी विचारों के जनकों में से एक हैं। नव वेदांत दर्शन के जन्मदाता कौन थे? स्वामी विवेकानंद थे। नव वेदांत दर्शन के जन्मदाता कौन है? स्वामी विवेकानंद है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अठारह सौ निन्यानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी। और चार जुलाई उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ दो में इनका निधन हो गया, चार जुलाई उन्नीस सौ दो में। अब ये चार जुलाई आप याद रख सकते हैं, आप यूएसए का जो है आपका स्वतंत्रता दिवस भी है, तो चार जुलाई उन्नीस सौ दो को जो है इनका निधन हो गया था। Next slide.
स्वामी विश्वानंद, अब उत्तरी भारत में इन्होंने किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था स्वामी विश्वानंद ने। दरभंगा बिहार के राजा के विरुद्ध, ये विरुद्ध होगा, किसानों को उन्होंने संगठित किया था। कई बार जब किसान आंदोलन से जुड़े हुए व्यक्तित्व को मैच करना होता है तो वहां पर विश्वानंद का नाम दिया रहता है, तो आप इनको ध्यान रखें कि ये किसान आंदोलन के एक बड़े नेता थे उत्तर भारत में। नेक्स्ट स्लाइड, विजया लक्ष्मी पंडित। देखिए मोतीलाल नेहरू की ये पुत्री थी, जवाहरलाल नेहरू की ये बहन थी और 1900 में इनका इलाहाबाद में जन्म हुआ। ये इनके विषय में इतना सफिशिएंट है। ये भारत की ओर से रूस में स्वतंत्रता के बाद पहली बार जो है राजदूत के रूप में भी जो है नियुक्त हुई थी। ये प्रश्न आया हुआ है, इसको आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, सब UPPCS में ये प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट वेरियर <coughs> सॉरी वेरियर एल्विन, ये एक मानव शास्त्री हैं, बहुत ही प्रोमिनेंट ये मानव शास्त्री रहे हैं, एंथ्रोपोलॉजिस्ट रहे हैं। महात्मा गांधी की सलाह पर अपना जीवन इन्होंने जो है आदिवासियों के कल्याण हेतु विशेष करके मध्य भारत में इन्होंने समर्पित कर दिया था। किसने कर दिया था? वेरियर एल्विन ने कर दिया था। और वेरियर एल्विन ने अपना जीवन जो समर्पित किया था वो महात्मा गांधी की सलाह पर किया था। किसके लिए किया था? आदिवासियों के कल्याण के लिए किया था। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये प्रश्न भी आया हुआ है, स्वतंत्रता के पश्चात आदिवासी मामलों के सलाहकार भारत सरकार ने किसको नियुक्त किया था? तो भारत सरकार में नियुक्त हुए थे वेरियर एल्विन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये भी UPPCS में प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट स्लाइड, वांची अय्यर 1880 से 1911 आंध्र प्रदेश के क्रांतिकारी नेता हैं। वांची अय्यर आंध्र प्रदेश के क्रांतिकारी नेता हैं। मद्रास में भारत माता एसोसिएशन के ये सदस्य थे, जिन्होंने चिदम्बरम चिदम्बरम पिल्लई की गिरफ्तारी के विरोध में प्रदर्शन कर रही भीड़ पर गोली चलाने वाले अफसर अंग्रेज जिलाधिकारी की हत्या कर दी थी। चिदम्बरम पिल्लई वांची अय्यर ने, तो वांची अय्यर ने एक अंग्रेज जिलाधिकारी की हत्या कर दी थी, जो कि चिदम्बरम पिल्लई की गिरफ्तारी के विरोध में जो भीड़ प्रदर्शन कर रही थी उस पर गोली चलाने वाले अफसर एक अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी। किसने? वांची अय्यर ने की थी। तो इसको आपको ध्यान रखना है मद्रास में। वी सुब्रमण्यम अय्यर 1881 से 1925 इनका टाइम पीरियड है। ये भी मद्रास के प्रसिद्ध क्रांतिकारी हैं, राष्ट्रवादी लेखक हैं और चंद्रगुप्त, नेपोलियन, गैरीबाल्डी पर इन्होंने आत्मकथाएं लिखी हैं। चंद्रगुप्त के ऊपर, नेपोलियन और गैरीबाल्डी के ऊपर आत्मकथाएं किसने लिखी थी? वी वी सुब्रमण्यम अय्यर ने लिखी। देखिए साउथ इंडिया के जो हमारे क्रांतिकारी हैं उन पर फोकस रखिए, क्योंकि पंजाब के जो क्रांतिकारी हैं, बंगाल के जो क्रांतिकारी हैं, महाराष्ट्र के जो क्रांतिकारी हैं, अक्सर प्रश्न बनते रहे हैं, लेकिन साउथ इंडिया के जो हमारे क्रांतिकारी रहे हैं, जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के लिए, स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है, उन लोगों में के नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है और उन पर प्रश्न बनने की बहुत अधिक संभावना है। तो आपको वांची अय्यर को याद रखना, जैसा कि लास्ट स्लाइड में मैंने बताया, और वी वी सुब्रमण्यम अय्यर। तो इन्होंने क्या किया, ये मद्रास के क्रांतिकारी थे, प्रसिद्ध क्रांतिकारी, और चंद्रगुप्त नेपोलियन गैरीबाल्डी पुस्तकें लिखी हैं। तिरुनेलवेली में गुरुकुल की स्थापना इन्होंने की थी, अभिनव भारत के सदस्य थे। तो आप देख सकते हैं कि मद्रास के क्रांतिकारी भी जो है वी डी सावरकर की संस्था अभिनव भारत से जुड़े हुए थे। इस प्रकार महाराष्ट्र के क्रांतिकारियों के साथ इनका संपर्क था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much. जैसा कि आपको बताया है, टेन पर्सनालिटीज़ का डेली का एक अपडेट मैं लेकर के आ रहा हूं और लगभग 500 पर्सनालिटीज़ को मैं लूंगा, जिसमें से जो मेजर प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज़ हैं, जैसा कि मैंने शुरुआत में वीडियो का, उन पर और भी डिटेल comprehensive तरीके से वीडियो लेकर के आएंगे ताकि कोई भी प्रश्न छूटने ना पाए। Thank you so much.